स्क्रीन के ऊपर आप देख रहे हो टास्क वन की डायग्राम। अब देख आप सोच रहे होगे कि ऐसी डायग्राम एग्ज़ाम में मैं कैसे लिखूंगा। सो आज आपको सिर्फ ओनली फाइव टू सेवन मिनट में हम यही सिखाएंगे। अगर आपको ये डायग्राम एग्ज़ाम में आ जाए तो आपने सेवन पॉइंट फाइव बैंड स्कोर की डायग्राम को कैसे लिखना है। प्लीज़ वीडियो को स्किप मत करना, फुल ध्यान से देखना, आपके फ़ायदे की ही बात होगी। इसके अलावा किसी भी स्टूडेंट को प्रेडिक्शन प्लस पीडीएफ चाहिए तो आप मुझे whatsapp के ऊपर मैसेज कर सकते हो। प्रेडिक्शन पीडीएफ का मतलब होता है कि उसमें हाई चांस होते हैं आने के, लेवल और पैटर्न उसका सेम होता है। लेफ्ट एंड राइट आप स्क्रीन के ऊपर बैंड्स को देख सकते हो। वन मोर थिंग दैट हम कभी भी स्क्रीनशॉट अपलोड नहीं करते अपने Instagram हम
page के ऊपर, हमेशा ही स्क्रीन रिकॉर्डिंग अपलोड करते हैं,
क्योंकि स्क्रीन रिकॉर्डिंग
कभी भी फेक नहीं बनती, कभी भी मोबाइल स्क्रीन रिकॉर्डिंग झूठ नहीं
होती। जितनी भी प्रेडिक्शन आज तक हिट hundred percent, writing task
गई हैं one, reading two passage, writing task two, listening and speaking, हम only twenty near about topic provide करवाते हैं।
किसी भी स्टूडेंट को चाहिए तो आप मुझे whatsapp मैसेज कर सकते हो।
के ऊपर
INSTAGRAM
की स्क्रीन रिकॉर्डिंग चल रही है आपके मोबाइल के ऊपर और INSTAGRAM आप हंड्रेड परसेंट हमारी पीडीएफ में आया से स्क्रीन रिकॉर्डिंग देख सकते हो इस चैनल के ऊपर जाकर।
ओपन कर कर So subscribe this channel,
Drop me message on my whatsapp.
आज आप लोगों को सिखाने वाले हैं डायग्राम। जैसे आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख रहे हो, ऐसी डायग्राम आपको आपके एग्ज़ाम में भी देखने को मिल सकती है हंड्रेड परसेंट। बट आपके माइंड में एक चीज़ ज़रूर आ रही होगी कि काश मुझे ऐसी डायग्राम मेरे एग्ज़ाम में ना ही आए तो अच्छा है, क्योंकि अगर ये आ गई तो हमारे वन हंड्रेड फिफ्टी वर्ड और नाइन बैंड स्कोर नहीं आएंगे राइटिंग में। सो प्लीज़ पाँच से सात मिनट इस वीडियो को दीजिए, हंड्रेड परसेंट आप भी नाइन बैंड स्कोर ले सकते हो, क्योंकि हम इस वे में सिखाते हैं। सो पहली बार हमारे चैनल पे आए हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, क्योंकि मैं आपसे इस चीज़ को सिखाने के कोई भी पैसे नहीं ले रहा, ना तो पाँच हज़ार, ना दस हज़ार, ना ग्यारह हज़ार। सिर्फ आपको क्या कह रहा हूँ, एक लाइक और सब्सक्राइब। सब्सक्राइब इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा, नेक्स्ट क्लास का नोटिफिकेशन मिलेगा। सो शुरू करते हैं हमारी आज की डायग्राम। डायग्राम हमारी क्या कह रही है कि हमें डायग्राम शो कर रही है रिफ्रिजरेटर। रिफ्रिजरेटर किसको बोलते हैं हम, जिसमें अब जिसका हमें बहुत कम ज़रूरत पड़ती है, जिसे बोलते हैं सर्दियों में कम ज़रूरत पड़ती है फ्रिज की। रिफ्रिजरेटर बोलते हैं फ्रिज को कि फ्रिज है जो वो काम कैसे करती है, कैसे उसका एक लो प्रेशर है, जस्ट यू कैन सी कि कैसे उसका लो प्रेशर होता है, कैसे उसका हाई प्रेशर होता है। तो रिफ्रिजरेटर कैसे काम करता है, लो प्रेशर में जो उसका पंखा है और उसकी जो ट्यूब्स है ये कैसे एक लो प्रेशर में गैस को शेप करते हैं, रीशेप्ड करते हैं, और ये हाई प्रेशर में कैसे उसको बाहर निकालता है। तो वो हाई प्रेशर क्यों है, और सेम टू सेम ये सर्कल ऐसे चलता रहता है। अब मुझे इसका डेढ़ सौ, वन हंड्रेड फिफ्टी वर्ड्स हैं जो कवर करने हैं। कवर कैसे करने हैं, आप इस डायग्राम को देख सकते हो। ये जो डायग्राम है ये ओनली 7.5 बैंड स्कोर की है। मैं ये नहीं कह रहा कि ये 9 बैंड स्कोर की है, ये 8 बैंड स्कोर की है या फिर ये 7 बैंड स्कोर की है। ये जो डायग्राम का आंसर मैं आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर दिखाने जा रहा हूँ, ये जो आंसर टोटली आप देख रहे हो 150 वर्ड्स का, ये सिर्फ ओनली 7.5 बैंड स्कोर का है, राइट। तो यहाँ सबसे पहले हमारा मेन जो इसके कीवर्ड्स लिखने बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। इसके कीवर्ड्स क्या हैं, हमारे पास रिफ्रिजरेटर है, वर्क है, प्रोसेस है एंड उसके फंक्शन है कि ये काम कैसे करता है। ये 4 टाइप्स के ऊपर ही हमने अपने 150 वर्ड को कवर करना है, राइट। तो अब होगा कैसे, सबसे पहले हमारी आती है इंट्रोडक्शन। 7.5 बैंड स्कोर की इंट्रोडक्शन आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो, स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हो या फिर इस वे में आप सीख सकते हो। सबसे पहले अब क्या होता है कि मोस्ट ऑफ टाइम हम क्या करते हैं, हम अपना इसको देखते हैं कि एक्चुअल में डायग्राम के ऊपर शो लिखा होता है या ब्लो लिखा होता है या एनीथिंग एल्स, उसको पैराफ्रेज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप पैराफ्रेजिंग सीख गए तो 100% आपको 7.89 बैंड स्कोर लेने से कोई भी नहीं रोक सकता, मेरे से भी ज़्यादा ले सकता। The president of diagram describe कि जो हमें जो इमेज है ये क्या रिप्रेजेंट कर रही है, क्या हमें दिखा रही है, डिस्क्राइब कर रही है डिफरेंट पार्ट ऑफ रिफ्रिजरेटर कि डिफरेंट पार्ट है। क्या पार्ट है, एक पार्ट तो ये है, एक पार्ट ये है, मतलब कि पार्ट 1 पार्ट 2 ये हमें दिखा रही है, plus system and depicts how is carried out, कि इसको कैसे कैरिड आउट करते हैं। ज़्यादा कुछ नहीं लिखा इंट्रोडक्शन में, जस्ट क्या कहा है कि ये जो डायग्राम है 2 पार्ट्स शो कर रही है मुझे, किसके कर रही है, रिफ्रिजरेटर के और इसका सिस्टम के, जो उसका सिस्टम है सेकंड इज उसका क्या शो कर रही है मुझे कि ये कैसे कैरिड आउट होती है। बात खत्म, इसमें कोई ज़्यादा कुछ नहीं लिखा, कैसे कैरिड आउट होती है। सेकंड पॉइंट, फर्स्ट पॉइंट कि ये 2 पार्ट्स हैं इसके जो हमें शो कर रही है। अब आता है इसका ओवरऑल, जिसे हम कंक्लूजन भी बोल देते हैं। आप इसका ओवरऑल भी लिख सकते हो, आप इसका कंक्लूजन भी लिख सकते हो। इंट्रोडक्शन के साथ ही मैंने इसका क्या लिख दिया, ओवरऑल। यहाँ ओवरऑल में क्या शो कर रहा है मुझे, आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो कि ओवरऑल रिफ्रिजरेटर सिस्टम, जो इसका रिफ्रिजरेटर सिस्टम है, इंक्लूड्स क्या कर रहा है वो इंक्लूड एक तो कंप्रेसर इंक्लूड कर रहा है, कंडेंसर ऐड कर रहा है एंड प्लेंटी ऑफ ट्यूब्स, मतलब कि कंप्रेसर, कंडेंसर एंड प्लेंटी, ये किसको कहा जा रहा है? इन तीनों चीज़ों को ही वो बोल रहे हैं कि उनको वो ऐड कर रहा है। ये ट्यूब्स होगी इसकी, ये प्लेंटी जो ऊपर लगा होता है, और यहाँ पर हमारा मेन कंप्रेसर वगैरह। In needed the compressor is the main section of this system, कि जो उसको बाहर धकेल रहा है, उस हवा को बाहर भेज रहा है, वही इसका एक मेन सिस्टम है। वो कौन सा है? हमारा कंप्रेस, कंप्रेसर, कि जो उसको बाहर भेज रहा है हवा को। तो मतलब कि हमारे जो मेन पॉइंट है ओवरऑल में किसको दिखाया गया कि एक तो कंप्रेसर ज़रूरी है भाई, एक ये ट्यूब ज़रूरी है, और उस, उसके साथ जो ऊपर लगी हुई है प्लांटिंग वगैरह है, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इस चीज़ को, फ्रीजर को ठंडा रखने के लिए। तो नेक्स्ट वन इज़ दैट, यहाँ पर लिखा कि आप ऑब्जर्व कर सकते हो, आप डिटेल्स में देख सकते हो, आप इन लाइंस को कॉपी भी कर सकते हो, आप इसका स्क्रीनशॉट लो चाहे कुछ भी, तो आप कॉपी भी कर सकते हो। There are two high pressure that, कि इसके टू हाई प्रेशर है, वो कौन कौन से हैं? एक तो गैस है, देख सकते हो, number one is that gas, second is liquid जिसे हम तेजाब वगैरह बोलते हैं। ये दोनों इसके मेन पार्ट है कि इस हाई प्रेशर के दोनों मेन पार्ट है। इवन थ्रो, कि जो even through that pressure gas has hot high, जो इसकी प्रेशर गैस है देख सकते हो, प्रेशर गैस है जो वो टोटली सो हाई है, मतलब कि बहुत ज़्यादा रेड हो रखी है। एंड वार्म लो टाइप, जो उसकी वार्म है वो काफ़ी ज़्यादा लो टाइप है। And high and warm low type, warm low type जिसे हम बोलते हैं कि गर्म रहना, गर्म लो टाइप है। इन दिस डिवाइस, मतलब इस डिवाइस में क्या होता है, वार्म लो प्रेशर, जो उसका गर्म लो प्रेशर है, गैस क्रॉस द कंप्रेसर, की जो गैस है लो प्रेशर की गर्म गैस है जो क्रॉस्ड करती है कंप्रेसर को। यहाँ पर देख भी सकते हो कि लो गैस किसको कर रही है, देखो क्रॉस कर रही है प्रेशर को, लो प्रेशर उसको क्रॉस कर रही है। अब and then it was change to hot high pressure gas, उसके बाद वो किसमें चेंज हो जाती है, हाई प्रेशर गैस में वो चेंज हो जाती है। यहाँ से वो निकल कर जाती है कंप्रेसर में, लो गैस रहती है, देन वो चेंज हो जाती है हाई प्रेशर गैस में। मतलब कि पहले तो लो होती है, उसके बाद वो हाई हीट में चली जाती है। मतलब हमारा ट्रायंगल है जो इस वे में चल रहा है ऐसे ऐसे करके, राइट। तो वो हाई में प्रेशर में गैस में चली जाती है। In the next step, next step में क्या होता है, the gas cross the consider section, कि जो गैस है वो कंसीडर सेक्शन को है वो क्रॉस करती है। In the part hot gas has been transformed, कि जो हॉट गैस होती है हमारी, यहाँ पर आप देख सकते हो जो हमारी हॉट हाई गैस होती है वो ट्रांसफॉर्म्ड किसमें हो जाती है, कूल हाई प्रेशर लिक्विड में। यहाँ से आने के बाद वो हाई प्रेशर लिक्विड में है जो वो क्रॉस कर जाती है, मतलब उसमें इन्वॉल्वमेंट जाती है। ऐसे शुरू होती है, ऐसे आती है, ऐसे चलती है। मैं आपको तीर के निशान वैसे चल रहे हैं वैसे ही हैं, यहाँ से, यहाँ से, फिर यहाँ, फिर यहाँ, ऐसे करके इसको डिस्क्राइब करा गया है। तो हाई लिक्विड प्रेशर में वो चली जाती है। In forming the cool high pressure liquid, जो कूल हाई यहाँ पर देख सकते हो कि जो उसका कूल हाई जो लोकल प्रेशर होता है तो उसको has been change in high pressure liquid, कि जो उसका लो प्रेशर है वो हाई में कन्वर्ट हो जाता है। यहाँ पर लो है, लो के बाद वो फिर हाई में कन्वर्ट होने स्टार्ट कर देता है। तो बाद में आने के बाद यहाँ से क्रॉस चेकआउट होने के बाद तो इन दिस पार्ट उसके बाद उसका इवेपोरेटर होता है कॉजेज द हॉट फूड, जो उसका गर्म फूड होता है रिफ्रिजरेटर उसको बिकम कूल कर देता है। मतलब कि जो इसका अंदरला फ्रिजर है जो जहाँ से वो ठंडक इनसाइड फ्रिज में डालता है, जहाँ फिर फिर इसको छोड़ता है, कॉजेज करता है, तो जो उसका गर्म फूड भी होता है ना, उसका जो फ्रिज है उसको बिकम कूल कर देता है, मतलब उसको ठंडा कर देता है। Created warm low pressure gas, जो हमारी created warm low pressure gas है has been enter in the compressor again. उसके बाद जो हमारी लो प्रेशर गैस है वो यहाँ पर अगेन फिर एंटर करती है, कंप्रेसर में एंटर होती है। कंप्रेसर में एंटर होने के बाद in fact that process will be repeated in the maintained refrigerator system, कि जो उसका प्रेशर सिस्टम है वो अगेन एंड अगेन ऐसे ही चलता रहता है, जिसकी वजह से हमारे फ्रिज का जो अंदर का अंदर वाला फूड होता है, गर्म है चाहे जैसा भी है, वो हमेशा ठंडा रहता है। तो ये हमारा छोटा सा डायग्राम थी। होप सो दैट कि आपको समझ आई होगी। जिनको नहीं समझ आई उनके लिए सॉरी, जिनको समझ आई उनके लिए 7.5 बैंड स्कोर 100%। सो मैं भी एक इंसान हूँ, मैं भी एक आपकी जैसा ही हूँ, मुझसे भी पढ़ाने में, लिखाने में, बोलने में गलती हो सकती है, तो उसके लिए क्षमा करें। अगर आप बड़े विद्वान हो तो आप पाँच दस हज़ार रुपये देकर आप अच्छे इंस्टीट्यूटों में लग सकते थे, क्योंकि हमारा सिर्फ ओनली मिडिल क्लास लोगों के लिए क्लासेस लेकर आते हैं जो फीस नहीं दे सकते। Thank you so much.